के दुर्ग की। आमेर का दुर्ग जो है वो कच्छाओं की पुरानी राजधानी के रूप में जाना जाता है और जयपुर से लगभग 11 किलोमीटर उत्तर में एक पर्वतीय ढलान पर अवस्थित है। यहाँ हम आमेर के दुर्ग की बात कर रहे हैं। यह दुर्ग कच्छावा जो वंश के शासक थे उनकी पुरानी राजधानी था, जिसे उन्होंने मीनाओं से जीता था और दसवीं ग्यारहवीं शताब्दी के आसपास उन्होंने अपनी राजधानी बनाया था। यह दुर्ग चारों ओर से पर्वतमालाओं से इस प्रकार से परिवेष्टित है कि प्रकृति ने इसे नैसर्गिक सुंदरता और सुरक्षा का कवच प्रदान किया है। और प्राचीन साक्ष्यों के अनुसार जो साहित्यिक ग्रंथ और शिलालेख है उसमें इनके इसके अनेक नाम मिलते हैं, जैसे आम्बेर, अंबिकापुर, अंबर, अम्बरीश, अम्बावती आदि। और कहा जाता है कि संभवतः अंबिकेश्वर महादेव या अम्बा माता के नाम से इसके नामकरण इसका नामकरण रखा गया है। यहाँ पर संघी झूठाराम के मंदिर से उपलब्ध विक्रम संवत 1714 अर्थात सोलह सौ सत्तावन के एक शिलालेख में इसका ना, ना, इस नगर इसका नाम अम्बावती नगर के नाम से उल्लेखित हुआ है। और पत, इनसे ज्ञात होता है कि पहले यहाँ मीनाओं का वर्चस्व था और जिनको हराकर दसवीं ग्यारहवीं शताब्दी के आसपास यहाँ कच्छाओं ने अपनी राजधानी स्थापित की। यह आमेर के दुर्ग का एक विहंगम दृश्य है और जो चारों ओर से पर्वतमालाओं से ढका हुआ है और बहुत सुंदर इसका जो है 700 वर्षों से भी अधिक समय तक कच्छाओं की राजधानी के रूप में यह रहा है। और यह दुर्ग जो है एक विशाल पर्वतीय घाटी में अवस्थित होने के कारण के साथ ही सुदृढ़ परकोटों में रक्षित भी था। निकटवर्ती जो पहाड़ है उनको आमेर की सुदृढ़ प्राचीर ने इस तरह इस तरीके से अपने चारों ओर समाहित कर लिया कि जैसे लगता है कि पर्वत शिखरों की को मोतियों की लड़ी पहना दी हो। इस प्रकार से बहुत सुंदर अद्भुत नज़ारा इस दुर्ग का हमें यहाँ दिखाई दे रहा है। यह दुर्ग अपने आप में एक बहुत विशिष्ट दुर्ग है। स्थापत्य कला की दृष्टि से अन्य दुर्गों से यह पूरी तरीके से भिन्न है। जहाँ पर हम दूसरे दुर्गों की बात करते हैं, प्राय सभी दुर्ग दुर्गों में जहाँ राजप्रसाद प्राचीर के भीतर समतल भूभाग में बने, वहीं आमेर दुर्ग में राजमहल ऊंचाई पर पर्वतीय ढलान में इस तरह बने हैं कि इन महलों को ही दुर्ग का स्वरूप दे दिया गया। और आमेर राजप्रसाद के ऊपर पर्वतमाला में एक उत्तुंग पर्वत शिखर पर जयगढ़ का भव्य दुर्ग पृष्ठ रक्षक के रूप में यहाँ पर विद्यमान है। तो यह आमेर का दुर्ग का एक दृश्य, एक नज़ारा। स्थापत्य की दृष्टि से अगर हम बात करते हैं, जैसे कि हमने बात की कि अन्य दुर्गों से भिन्न है और साथ ही साथ में इस दुर्ग की यह विशेषता है कि क्योंकि आमेर के शासकों ने अकबर के साथ में मैत्रीपूर्ण संबंध स्थापित किए, अकबर के राजपूत संधि के द्वारा अकबर के वे मित्र बन गए, सहयोगी सहयोगी और संबंधी भी बन गए, तो मुग़लों से उनकी प्राय मित्रता रही और मुग़ल शासकों से राजनीतिक मित्रता के कारण यह दुर्ग जो है प्राय बाह्य आक्रमणकारियों से जो है वह मुक्त रहा और इस अछूते रहने के कारण यहाँ पर निरंतर विदेशी आक्रमण नहीं होते रहे। और साथ ही साथ में यह दुर्ग जो है इसमें मिर्जा राजा जयसिंह, राजा मानसिंह, सवाई जयसिंह और अन्य प्रतापी नरेशों द्वारा निर्मित आमेर के भव्य राजप्रसाद राजपूत शैली में बने हैं। साथ ही इनमें मुग़ल काल की हिंदू मुस्लिम स्थापत्य कला के समन्वय की प्रवृत्ति भी दिखाई देती है। यहाँ के कुछ जो स्थापत्य कला के एग्जाम्पल्स हैं उनको हम चित्रों के माध्यम से देखेंगे कि किस प्रकार से कुछ बिल्कुल विशुद्ध रूप से राजपूती शैली में है तो कहीं पर हमें इस मुग़ल स्थापत्य का प्रभाव भी दिखाई देता है। यह आमेर के दुर्ग का दृश्य और आमेर दुर्ग के नीचे जो है माउठा का तालाब और दिलराम दिलाराम का बाग है जो इसके सौंदर्य को और अधिक बढ़ा देते हैं। और आमेर के को जाने के लिए जोरावर सिंह दरवाजे, जिसको ध्रुव पोल भी कहा जाता है, से सीधी सड़क जल महल और कनक वृंदावन के पास से गुजरती हुई एक विकट मोड़ पर पहुंचती है। इस ऊंची पर्वतीय घाटी में एक विशाल प्रवेश द्वार को पार करते ही ढलान शुरू हो जाता है जो आमेर दुर्ग के तक ले जाता है। आमेर के राजमहलों में जाने के लिए माउठा जलाशय के किनारे स्थित ऐतिहासिक दिलारामा के बाग से होकर रास्ता गुजरता है। मिर्जा राजा जयसिंह द्वारा सोलह में निर्मित इस सुंदर बगीचे के एक तरफ जो है संग्रहालय या संग्रहालय है, जहाँ पर प्राचीन शिलालेख और पाषाण स्तंभ और कला केंद्र के काफ़ी कलात्मक जो नमूने हैं वो वहाँ पर दिखाई देते हैं। और किले के ऊपर जाने के लिए द्वार है, जो प्रथम द्वार है कि प्रथम प्रवेश द्वार है, उसका नाम जयपुर है, जिसके भीतर बना विशाल प्रांगण जलेब चौक कहलाता है। इसके पूर्व और पश्चिम में दो छोटे मेहराबदार दरवाजे बने हैं जो सूरज पोल और चांद पोल कहलाते हैं। और जलेब चौक से राजप्रसाद में जाने के लिए सिंह पोल प्रवेश द्वार है, जिसके पार्श्व में शीला माता का एक प्रसिद्ध मंदिर है, जिसमें महेश मर्दिनी की कलात्मक प्रतिमा प्रतिष्ठा है प्रतिष्ठित है, जिसे अतुल पराक्रमी राजा मानसिंह जो बंगाल से विजय प्राप्त कर कर लाए थे। इसके अतिरिक्त यहाँ पर दीवाने आम, दीवाने खास, गणेश पोल, शीश महल, यश मंदिर, सुहाग मंदिर, सुख मंदिर आदि विशेष रूप से महत्वपूर्ण है। यह शीश महल का दृश्य है और यह जो शीश महल है जिसमें आमेर के राजमहलों महलों में बहुत प्रसिद्ध है और चर्चित और भव्य शीश महल है, जिसमें छत और दीवारों पर कांच की जड़ाई का अत्यंत सुंदर और कलात्मक बारीक काम हुआ है। एक मोमबत्ती के जलाते ही सैकड़ों प्रतिबिंब इसमें दिखाई देते हैं और ये बहुत सुंदर मंदिर जो है, ये सुंदर महल, अद्भुत महल, शीश महल आमेर के इस दुर्ग में अवस्थित है। यह दीवाने आम और दीवाने खास का दृश्य है। जैसा कि हमें इसकी वास्तुकला से दिखाई दे रहा है मुस्लिम स्थापत्य के का प्रभाव, हिंदू मुस्लिम संस्कृति के समन्वय का परिचायक ये हमें यहाँ पर दिखाई देता है। जिस प्रकार से हम जितने भी मुग़ल स्थापत्य के नमूने हैं उसमें हम इस प्रकार से दीवाने आम और दीवाने खास देखते हैं, यहाँ पर दिखाई देता है। दीवाने आम वह भवन है जहाँ राजा का आम दरबार होता था। राजा यहाँ जन सामान्य से मिलता था। यह एक विशाल आयताकार भवन है जो संगमरमर के 40 सुंदर और मजबूत स्तंभों से सुशोभित है। इसका निर्माण मिर्जा राजा जयसिंह ने कराया था। साथ ही ये जो दूसरा एक दीवाने खास है और दीवाने खास जो है वो विशाल चौ जो चौक है इसके अंदर, उसके पूर्व में दीवाने खास स्थित है, जिसमें जिसे जय मंदिर भी कहते हैं। यहाँ राजा अपने, जैसा कि नाम से स्पष्ट होता है खास, तो यहाँ राजा अपने विशिष्ट सामंतों और प्रमुख अन्य प्रमुख लोगों से विचार विमर्श करता था। इसमें खुदाई और खुदाई और कांच का सुंदर काम मिलता है। इसमें दो विशाल कमरे, दोनों और दालान, फव्वारे से सुशोभित विशाल प्रांगण, स्नानागार इत्यादि भवन है। और आमेर के दीवाने खास का निर्माण भी मिर्जा राजा जयसिंह के द्वारा करवाया गया। यह शीश महल के का दृश्य है, शीश महल का ही दृश्य है। सुंदर अलंकरण, जो जड़ाई का काम और अद्भुत कारीगरी, बारीक काम जो है वो यहाँ पर दिखाई देता है। यह जो दुर्ग है इसके अंदर अन्य उसकी हम बात करें तो इसके अंतर्गत गणेश पोल है, साथ ही साथ में यश मंदिर है जिसे सफ़ेद संगमरमर की सुंदर और अलंकृत जालियाँ जिसमें लगी हुई है, जहाँ से रानियाँ दीवाने खास के दृश्य को देखा करती थी। और इस साथ ही सौभाग्य मंदिर जिसे सुहाग मंदिर के नाम से जाना जाता है, यह एक आयताकार महल है जो रानियों के मनोविनोद और हास प्रयास का स्थान था, जिसमें सुंदर और रंग बिरंगे पत्थरों से बना हुआ एक छोटा सा झरना है। इसमें चंदन के किवाड़ बने हुए हैं और उन पर हाथी दांत का सुंदर काम हुआ है। इसी प्रकार से सुख मंदिर जो है वो दीवाने खास के सामने बगीचे के दूसरी तरफ निर्मित है और जो राजाओं का ग्रीष्मकालीन निवास था। यह महल एक विशाल और लंबे कमरे के रूप में है। इसकी दीवार पर में संगमरमर का एक सुंदर झरना है जो मेहराब युक्त चौखट से घिरा है और इसकी जो चौखट है उस पर बेल बूटों के अलंकरण युक्त सैकड़ों छिद्र बने हैं। मतलब बहुत सुंदर कारीगरी, बहुत सुंदर अद्भुत स्थापत्य का नमूना जो है वो यहाँ पर देखा जाता है। और साथ ही में यहाँ पर सुख मंदिर के किवाड़ों पर हाथी दांत और चंदन का भी बहुत सुंदर काम हुआ है। आमेर के अन्य राजभवनों में महाराजा मानसिंह के महल, रनिवास, परिचारिकाओं के भवन, दालान, सुरंग, बुर्जे आदि है, जो अपने शिल्प और सौंदर्य के कारण दर्शनीय है। आमेर के प्रतापी राजा पृथ्वीराज की रानी बालाबाई के साल महलों के पीछे की तरफ पुराने भवनों में अवस्थित है और बहुत सुंदर और आकर्षक दृश्य, आकर्षक यहाँ का यहाँ का अद्भुत स्थापत्य जो है वो पर्यटकों के आकर्षण का केंद्र है। और इस प्रकार से आमेर का जो किला, आमेर का जो दुर्ग है और आमेर का के जो राजप्रसाद है वो अपने भव्य देव मंदिरों के लिए भी प्रसिद्ध है। जैसा कि हमने बात की शीला देवी का मंदिर, साथ ही साथ में यहाँ पर जगत शिरोमणि का मंदिर है। इस मंदिर में प्रतिष्ठापित भगवान कृष्ण की काले पत्थर की मूर्ति के लिए कहा जाता है कि यह चित्तौड़ से लाई गई थी और यह वह मूर्ति है जिसकी पूजा मीराबाई किया करती थी। इस मंदिर का निर्माण राजा मानसिंह की रानी कनकावती ने अपने दिवंगत पुत्र जगत सिंह के याद में करवाया। और साथ ही साथ में जो है यहाँ पर और अद्भुत स्थापत्य के नमूने देखे जाते हैं। और जो जिस शीला देवी के मंदिर की हमने बात की, ये आमेर के यशस्वी शासक राजा मानसिंह प्रथम द्वारा बंगाल से लाई गई शीला देवी, जिस महिष मर्दिनी की प्रतिमा यहाँ पर बहुत सजीव और आकर्षक है। और यहाँ की अद्भुत कारीगरी और जो तोरण बने हैं महल मंदिरों में नक्काशी है, वो सब चीज़ें जो है वो अद्भुत दिखाई देती है। सत्रह सौ सात में मुग़ल बादशाह, सत्रह सौ सात वह तिथि है जब औरंगज़ेब की मृत्यु हो गई और मुगल गद्दी पर बहादुर शाह प्रथम गद्दी पर बैठा और मुग़ल बादशाह बहादुर शाह ने कुछ समय के लिए आमेर पर अधिकार कर लिया और इसका नाम बदलकर मोमिनाबाद कर दिया था। अपने अधिकार के दौरान बहादुर शाह ने कहा जाता है कि जो चित्रकारी इसकी बहुत सुंदर अद्भुत चित्रकारी थी उसको उस पर सफ़ेद पेंट करवा दिया था, उसको पुतवा दिया था और बाद में उसको वास्तविक रूप प्रदान किया गया। और इस प्रकार से बहुत सुंदर अद्भुत जो मेवाड़ का दुर्ग है जो अपने अंदर बहुत सारी विशेषताओं को समेटे हुए एक सुंदर नज़ारे दृश्य के साथ में यह दुर्ग जो है वो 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 जयपुर के आमेर के अंदर खड़ा है, जो कच्छाओं की एक लंबे समय तक राजधानी रहा और बहुत सुदृढ़ और सुंदर दुर्ग के रूप में हम आमेर के दुर्ग को देखते हैं। धन्यवाद।